मैं विजय कुमार PATEL आप सभी का मेरे चैनल victory with PATEL में स्वागत करता हूं। हमने रीजनिंग में कैलेंडर के सेक्शन में कुछ क्वेश्चंस देख रहे थे। आज हम लोग कुछ इस तरह से देखेंगे कि सपोज आठ अप्रैल आठ अप्रैल 2014 को आठ अप्रैल 2014 को कौन सा दिन था, कौन सा दिन था। इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ों को हम लोग जान लें जो हमने पिछले सेक्शंस में हमने रिवाइज किया हुआ था। तो सबसे पहले हमने पिछले सेक्शन में देखा ही था साधारण वर्ष, साधारण वर्ष क्या होता है। उसी तरह हमने देखा था लीप वर्ष क्या होता है, और इसमें विषम दिनों की संख्या भी हमने देखा था कि साधारण वर्ष में विषम दिनों की संख्या एक होती है और लीप वर्ष में विषम दिनों की संख्या दो होती है। ये विषम दिन है, मीन्स साधारण वर्ष कंप्लीट होने से एक साधारण वर्ष में हम लोग एक दिन आगे बढ़ते हैं, उसी तरह लीप वर्ष में दो दिन आगे बढ़ जाते हैं अगर फरवरी क्रॉस हो रहा हो तो। तो इस तरह से हमने देखा ही था। साथ ही साथ विषम दिनों की संख्या निकालने के लिए, विषम दिनों की संख्या निकालने के लिए हम लोग कुल दिनों की संख्या को, कुल दिनों की संख्या को, कुल दिनों की संख्या को हम लोग किससे डिवाइड कर रहे थे, सात से। और जो शेष फल बचता था, और जो शेष फल बचता था वही विषम दिनों की संख्या कहलाती थी। तो इन तथ्यों को याद रखिएगा। साथ ही साथ इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम एक डे कोड को भी याद रखेंगे, डे कोड को याद रखेंगे, जिसमें अगर रविवार की बात करें, संडे की अगर बात करें तो रविवार का कोड जीरो होगा। वहीं सोमवार की अगर बात करें तो सोमवार का कोड, मंडे का कोड वन होगा। मंगलवार की अगर बात करें, ट्यूसडे का डे कोड देखें तो दो होगा। बुधवार की अगर बात करें, वेडनेसडे की अगर बात करें तो डे कोड तीन होगा। इसी तरह गुरुवार की बात करें, थर्सडे की बात करें तो डे कोड चार होगा। वहीं शुक्रवार की अगर बात करें, शुक्रवार की अगर बात करें तो डे कोड पाँच होगा और शनिवार की अगर बात करें तो डे कोड छः होगा। मीन्स अगर डे कोड इस तरह से मिलता है, हमें चार मिलता है, अगर विषम दिनों की संख्या टोटल चार मिले तो वह दिन कौन सा दिन होगा, गुरुवार। अगर छः आता है तो शनिवार, शुक्रवार आता है तो पाँच आता है तो शुक्रवार। तो इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की स्पेशली ये डे कोड याद रखिएगा। साथ ही साथ एक और तथ्य याद रखिएगा इसमें से कि अगर वह अगर सौ वर्ष हो, कहीं पे हमें सौ वर्ष मिले, दो सौ वर्ष मिले, साथ ही साथ तीन वर्ष, तीन सौ वर्ष या चार सौ वर्ष हो, तो इनमें विषम दिनों की संख्या जीरो, एक, तीन और पाँच होती है। मीन्स चार सौ वर्ष में विषम दिनों की संख्या जीरो और इनके मल्टीपल में भी जीरो। तीन सौ वर्ष में विषम दिनों की संख्या एक, दो सौ वर्ष में विषम दिनों की संख्या तीन, सौ वर्ष में विषम दिनों की संख्या पाँच। मीन्स इतने ही दिन हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। अगर तीन सौ वर्ष है तो उसमें विषम दिनों की संख्या एक, तो एक दिन आगे बढ़ जाएंगे। दो सौ वर्ष में विषम दिनों की संख्या तीन, मीन्स उसमें तीन दिन आगे बढ़ जाएंगे। इसी तरह इस फैक्ट को भी याद रखिएगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, और आगे जो भी चीज़ें होती हैं उसको हम लोग बताते चलूँगा मैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इन तथ्यों को अब याद रखिएगा, ये क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। तो देखिए आठ अप्रैल 2014 को कौन सा दिन था? तो 8 अप्रैल 2014 रनिंग ईयर है, यह कंप्लीट वर्ष नहीं है। तो हम लोग पूर्ण वर्ष को लें, पूर्ण वर्ष की अगर बात करें तो पूर्ण वर्ष होगा 2013, क्योंकि 14 तो रनिंग वर्ष है, तो 2013 लें। अब इस 2013 को हम लोग किस तरह से बांट सकते हैं? 2013 को बांट सकते हैं 2000 में प्लस 13 में। और हमने देखा ही था कि चार वर्ष में, 400 वर्ष में विषम दिनों की संख्या जीरो होती है, तो इसी को अगर 400 400 400 लिखते जाए, मीन्स 400 का मल्टीपल है, तो इसमें विषम दिनों की संख्या क्या होगी? जीरो विषम दिन होंगे। इसको याद रखिएगा। साथ ही साथ अब यहाँ पे 13 है, अब 13 को हम लोग क्या करेंगे, 4 से भाग देंगे। याद रखिएगा यहाँ 13 को हम लोग 4 से भाग देंगे तो ये चला जाएगा चार तिया बारह, तीन बार, तीन बार चला जाएगा। तो जो ये भागफल होता है, इसमें जो भागफल है, यही भागफल ये जो होगा ये लीप वर्ष होगा। जो भागफल होगा वह क्या होगा, लीप वर्ष होगा। इस फैक्ट को याद रखिएगा। तो इसे चार से भाग देने पर ये चला जाएगा तीन बार, मीन्स तेरह में से तीन लीप ईयर्स है, तो बचा क्या, दस वर्ष क्या होगा, साधारण वर्ष होगा। यह लीप वर्ष है, तीन वर्ष इसमें लीप ईयर्स है और दस वर्ष क्या है, साधारण वर्ष है। अब हम लोग जानते ही हैं कि एक लीप वर्ष में दो दिन आगे बढ़ जाते हैं, तो इस तरह से तीन लीप वर्ष में हम लोग छः दिन आगे बढ़ जाएंगे, मीन्स छः विषम दिन होंगे। उसी तरह एक साधारण वर्ष में एक दिन आगे बढ़ते हैं तो दस साधारण वर्ष में कितने दिन, दस दिन आगे बढ़ जाएंगे। इस तरह से टोटल दिनों की संख्या यहाँ पे देखें तो दस और छः कितने आ गए, सोलह। अब इन दोनों को अगर जोड़ दें तो टोटल दिनों की संख्या कितनी हो जाएगी, सोलह। अब सोलह को फिर सात से भाग दे दें, क्योंकि हम लोग जानते ही हैं विषम दिनों की संख्या निकालने के लिए यह तो सात या सात से अधिक आता है तो उसे हम लोग सात से डिवाइड करके विषम दिनों की संख्या निकालते हैं। तो इस तरह से इन दोनों में विषम दिनों की संख्या कितने निकलेगी, सोलह को सात से भाग देने पर जो कि शेषफल बचेगा दो, सात दूनी चौदह, दो सात दूनी चौदह चला जाएगा और बचेगा शेषफल कितना, दो। मीन्स विषम दिनों की टोटल संख्या इसमें कितनी निकली, यहाँ से जीरो और यहाँ से दो, मीन्स दो विषम दिन संख्या, टोटल दो दिन विषम दिनों की संख्या निकली। अब हमने पूर्ण वर्ष 2013 तक विषम दिनों की संख्या निकाल चुके हैं। अब हम लोग अप्रैल तक चले जाएंगे, जनवरी फरवरी करते हुए। तो जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल का लेना है, इसलिए आठ अप्रैल तक ही जाएंगे। और हमने अपने पहले सेक्शन में ही देखा था कि कौन से माह जो कि बारह माह होते हैं उनमें दिनों की संख्या हमने देखा ही था। आपको एक बार फिर याद दिला दूं, अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर, कहीं पे लिख दूं तो अप्रैल, जून, अप्रैल, अप्रैल, जून, सितंबर, सितंबर और नवंबर तीस दिनों के होते हैं। अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर तीस दिन के। फरवरी या तो अट्ठाईस या उनतीस दिन का होगा, लीप वर्ष होगा तो उनतीस, साधारण वर्ष होगा तो अट्ठाईस, और जितने बच जाते हैं वो होंगे इकतीस दिनों के। तो देखिए जनवरी, जनवरी होंगे इकतीस दिन का होगा। अब यहाँ देखने के लिए दो हज़ार चौदह को देखिएगा कि ये साधारण वर्ष है या लीप वर्ष है। तो दो हज़ार चौदह अभी तो साधारण वर्ष है क्योंकि ये चार से पूरी पूरी विभाजित नहीं होगा। मीन्स जनवरी कितने दिनों का है, इकतीस। फरवरी अगर वो लीप होता तो उनतीस होते, मगर ये अभी साधारण वर्ष है इसलिए दिनों की संख्या फरवरी में कितना होगा, अट्ठाईस। मार्च भी कितना होगा, इकतीस, और अप्रैल तो हम लोग आठ दिन का ही ले रहे हैं। अब इसमें विषम दिनों की संख्या निकालने के लिए इसे हम लोग किससे भाग देते हैं, सात से भाग देते हैं। इस तरह से इकतीस को सात से भाग देंगे तो तीन शेषफल बचेगा, मीन्स तीन विषम दिन है। अट्ठाईस को देंगे तो दो बचेगा, सात चौक अट्ठाईस जीरो बचेगा। इकतीस को देंगे तो फिर तीन बचेगा, और आठ को भाग देंगे सात से कितना बचेगा, एक। मीन्स जोड़ के देखें तो तीन तीन छः टोटल कितना हो रहा है, सात। और हमने पहले ही कहा था सात या सात से अधिक दिन बचते हैं तो उसको विषम दिन निकालने के लिए हम लोग सात से फिर भाग देते हैं। इस तरह से इसे सात से फिर भाग देंगे तो शेषफल बचेगा जीरो। मीन्स शेषफल कितना बचा, जीरो। तो विषम दिनों की संख्या कितनी हुई इसमें, जीरो। तो यहाँ पे देखें अब टोटल विषम दिनों की संख्या कितनी निकल गई। टोटल विषम दिनों की संख्या पूर्ण वर्ष से दो था, दो विषम दिन था, और माह में हमें जीरो विषम दिन की संख्या मिली। इस तरह से टोटल विषम दिनों की संख्या दो विषम दिन मिले।
और हमने डे कोड में देखा ही था कि दो किसका है, मंगलवार। दो जो डे कोड हमने देखा था, दो आए तो वह दिन कौन सा होगा, मंगलवार। इस तरह से 8 अप्रैल 2014 को कौन सा दिन है, मंगलवार रहा था या रहा होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग इजीली इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। आप शुरू से लेकर अंत तक इस टाइप्स के क्वेश्चंस को देखते रहिए, आपसे बनने लगेंगे। आइए और कुछ क्वेश्चंस करके देखते हैं जिससे आपको समझने में आसानी हो। आप एक बार दो बार इस मेथड से बनाना स्टार्ट करेंगे, आपको बहुत ही इजी लगेगा। इसी तरह इसी क्रम में अगर कुछ क्वेश्चंस और देखते हैं, सपोज 5 मई 2012 की अगर बात करें, 5 मई 2012 को कौन सा दिन था, इस तरह से अगर बात करें तो देखिए 5 मई 2012, इससे पहले निकालने के लिए हम लोग क्या ले लेंगे, पूर्ण वर्ष को लेंगे। पूर्ण वर्ष की बात करें तो 2011 पूर्ण वर्ष है। अब इस पूर्ण वर्ष को हम लोग डिवाइड करते हैं तो इसको हम लोग बांट सकते हैं 2000 में प्लस 11 में। 2000 में जीरो विषम दिन मिलेंगे हमें, जीरो विषम दिन मिलेंगे। वहीं 11 को हम लोग क्या करते हैं, 4 से भाग देते हैं। तो देखिए 11 को हम लोग 4 से भाग दें तो चार ते बारह तो ज़्यादा हो जाएगा, चार दूनी आठ, मीन्स यहाँ पे कितना आया, दो भागफल आया। तो दो भागफल आया मीन्स दो क्या होंगे, यहाँ पे दो लीप ईयर्स होगा, लीप वर्ष होगा, दो लीप वर्ष होगा। वहीं इस 11 वर्ष में दो अगर लीप वर्ष चला गया तो कितने साधारण वर्ष होंगे, नौ साधारण वर्ष होगा, नौ साधारण वर्ष होगा। इस तरह से देख सकते हैं कि नौ और दो ग्यारह, दो लीप वर्ष है और नौ साधारण वर्ष। एक लीप ईयर्स में दो दिन आगे बढ़ते हैं तो दो लीप ईयर्स में कितने दिन, चार दिन। उसी तरह एक साधारण वर्ष में एक दिन तो नौ साधारण वर्ष में कितने दिन, नौ दिन। इस तरह से टोटल दिनों की संख्या को अगर एडअप कर दें तो कितना हो जाएगा ये, तेरह, जो कि सात या सात से अधिक है। तो इसे सात से भाग दे देंगे विषम दिन निकालने के लिए, तो विषम दिनों की संख्या जो शेष फल बचता है वही विषम दिन होते हैं। इसे सात से भाग दे रहे हैं विषम दिन निकालने के लिए। अब देखिए सात दूनी चौदह ज़्यादा हो जाएगा तो सात एकम सात करेंगे तो बचा कितना, सात और छः तेरह, मीन्स छः बच रहे हैं। तो कुल विषम दिनों की संख्या यहाँ से कितना, जीरो प्लस छः इक्वल टू छः विषम दिन, छः विषम दिन। देखिए छः यहाँ से आया है और 2000 से जीरो है। सपोज यहाँ कुछ विषम दिन निकलता तो हम लोग उसको एडअप करते। अभी पूर्ण वर्ष में विषम दिनों की संख्या में कितनी मिली, छः विषम दिन मिले। इसी तरह अब हमें जाना है मई तक, तो चलिए चले चलते हैं। मई तक जाएं तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मार्च, अप्रैल और मई है पाँच मई। पाँच मई तक के दिनों को ही लेंगे हम लोग, क्योंकि पाँच मई तक ही जाना है। इस तरह से देखें तो पहले देख लें अब 2012 लीप वर्ष है कि साधारण वर्ष है। तो 2012 एक लीप वर्ष होगा क्योंकि ये चार से पूरी तरह से भाग चला जाएगा। मीन्स अगर 2012 लीप वर्ष है तो फरवरी माह में दिनों की संख्या 29 हो जाएगी, जनवरी में 31, फरवरी में 29, मार्च में 31, अप्रैल में 30, और हमने देखा अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर, तो मई भी कितने दिनों का 31, मगर यहाँ पाँच तक लेना है इसलिए सिर्फ पाँच दिन तक ही लेंगे क्योंकि पाँच मई का ही हमको निकालना था। अब इसमें विषम दिनों की संख्या निकालने के लिए, अब यहाँ पे याद रखिएगा विषम दिन, विषम दिन निकालने के लिए इन दिनों की संख्या को सात से भाग दे के जो शेषफल बचता है, तो इकतीस में कितने शेषफल बचेंगे, तीन, सात चौक अट्ठाईस बार चला जाएगा और तीन बचेगा। इसमें कितना एक, सात चौक अट्ठाईस, इसमें कितना तीन, इसमें कितना दो, और इसमें पाँच का पाँच क्योंकि ये सात या सात से कम है। तो देखिए अब फिर से इसमें जोड़ दें तो तीन तीन छः सात, सात आठ नौ दस और टोटल चौदह विषम दिन। अब चौदह विषम दिनों की नहीं, अभी टोटल संख्या निकली है, इसे फिर सात से भाग दे देंगे क्योंकि सात और सात से ज़्यादा है, तो सात दूनी चौदह मीन्स जीरो शेषफल बच रहा है यहाँ पे, फिर से अगेन जीरो शेषफल मीन्स जीरो विषम दिन। चौदह को सात से भाग दे दें तो सात दूनी चौदह पूरा का पूरा भाग चला जा रहा है, तो शेषफल कितना बच रहा है जीरो, मीन्स विषम दिनों की संख्या कितनी जीरो। तो देखिए हमने पूर्ण वर्ष से छः विषम दिन निकाल लिए। अब कुल विषम दिन, कुल विषम दिन की संख्या देखें तो पूर्ण वर्ष से हमारे पास छः था और जनवरी फरवरी करते हुए मई तक गए थे, उनमें विषम दिनों की संख्या कितनी निकली जीरो। तो टोटल विषम दिनों की संख्या कितनी छः। और डे कोड में हमने देखा ही था, डे कोड में हमने देखा ही था कि छः किसका है, शनिवार का है। इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं, इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि पाँच मई 2012 को कौन सा दिन रहा होगा, शनिवार वह दिन रहा होगा पाँच मई 2012 को। तो इस तरह से इस टाइप्स के क्वेश्चंस को हम लोग इजीली सॉल्व कर सकते हैं, वन बाय वन सॉल्व कर सकते हैं। आशा है आपको समझ में आया होगा। अगर शुरू से लेके अंत तक बने होंगे तो इस टाइप्स के क्वेश्चंस आपको समझ में आ रहा होगा और इजीली आपसे बनने लगेंगे। इसी तरह देखिए कुछ और क्वेश्चन देख लें, हमारा इंडिपेंडेंस देख लेते हैं। पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देख लेते हैं। हमने पहले ही कहा इससे पहले हम लोग पूर्ण वर्ष ले लें, पूर्ण वर्ष की अगर बात करें तो पूर्ण वर्ष होगा इसमें उन्नीस सौ छियालीस। अब इस छियालीस को हम लोग डिवाइड करेंगे तो सोलह सौ से कर सकते हैं, तीन सौ से कर सकते हैं, सोलह तीन उन्नीस सौ और बचा कितना, छियालीस। तो देखिए सोलह चार सौ के मल्टीपल में था जीरो विषम दिन, जीरो विषम दिन, तीन सौ में हमने देखा था एक विषम दिन, तीन सौ वर्ष में कितने बचते हैं, एक विषम दिन। अब देखिए छियालीस को हम लोग क्या करते हैं, जो बचता है यहाँ पे उसे चार से भाग देते हैं, तो ये ग्यारह बार चला, ग्यारह चौके चौवालीस बार चला जाएगा, बचेगा दो। तो हम जो बचता है उसको विषम लीप ईयर में नहीं लेते, जो भागफल है मीन्स कितने बार चाह रहे हैं, ग्यारह बार। तो इसमें छियालीस वर्ष में ग्यारह वर्ष क्या होगा, लीप वर्ष होगा। अब ग्यारह में से बचा कितना, इसमें ग्यारह में से पैंतीस वर्ष बच रहा है, जो कि क्या होगा, साधारण वर्ष। तो ग्यारह क्या है, लीप वर्ष, और पैंतीस साधारण वर्ष है। इस चीज़ को याद रखिएगा, ये तीसरा क्वेश्चन है। इतने क्वेश्चंस करने के बाद आपसे बनने लगेंगे। और हम जानते ही हैं कि एक लीप वर्ष में दो दिन आगे तो ग्यारह लीप वर्ष में बाईस दिन आगे बढ़ जाएगा। उसी तरह एक साधारण वर्ष में एक दिन तो पैंतीस साधारण वर्ष में कितने दिन, पैंतीस दिन। अब देखिए ये इंडिविजुअल जोड़ के साथ से भाग देने से अच्छा यहाँ पे क्या कर लें, बाईस को ही भाग दे दें सात से, तो विषम दिनों की संख्या इसमें निकल जाएगी। सात या इक्कीस बार चला जाएगा, एक विषम दिन बचेगा। सात पंचे पैंतीस, जीरो विषम दिन बचेगा। या इसे आप क्या कर सकते हैं, दोनों को जोड़ सकते हैं संतावन, फिर इसको सात से भाग दे सकते हैं, जो बचेगा शेष फल वही विषम दिन होगा, तो बचेगा तो एक ही। इतना याद रखिएगा कि दोनों को जोड़ के सात से भाग देंगे तो भी शेष फल बचेगा एक, तभी विषम दिनों की संख्या एक होगी। अब यहाँ पे हमने इंडिविजुअली कर लिया है, बाईस को सात से भाग दिए तो सात या इक्कीस, एक बचा वो विषम दिन होगा। सात पंचे पैंतीस होता है, जीरो शेषफल बचेगा, तो दोनों को जोड़े तो कितना विषम दिन, एक दिन। अब यहाँ से कुल विषम दिन इसमें निकाल लें तो सोलह सौ से जीरो, तीन सौ से एक, और यहाँ छियालीस में से निकाले थे एक विषम दिन, तो टोटल कितने, दो विषम दिन, दो विषम दिन निकल गए। याद रखिएगा दो विषम दिन। अब देखिए हमें पंद्रह अगस्त से अब आगे बढ़ना है जनवरी फरवरी तक, क्योंकि छियालीस तक तो हम निकाल चुके हैं। तो अब देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त, जून, जुलाई और अगस्त। अगस्त का हमें पंद्रह तक ही लेना है। तो विषम दिनों की संख्या निकालने के लिए सबसे पहले इसमें कितने दिनों की ये माह होते हैं जानना जरूरी है। अब सैंतालीस क्या साधारण वर्ष है कि लीप ईयर्स है? तो सैंतालीस एक साधारण वर्ष है। तो जनवरी में हम जानते हैं इकतीस दिनों की संख्या होती है, फरवरी में साधारण वर्ष में अट्ठाईस दिनों की होती है, मार्च में इकतीस दिन, अप्रैल में तीस दिन, हमने वहाँ पे लिख ही दिया था अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर। मई की अगर बात करें तो इकतीस दिन, जून की बात करें तो तीस दिन, जुलाई की बात करें तो देखिए जुलाई भी इकतीस दिन का, और अगस्त का तो हम लोग पंद्रह दिन का ही लेंगे क्योंकि पंद्रह अगस्त तक का ही निकालना था। अब इसमें विषम दिनों की संख्या निकालने के लिए इसे सात से हम लोग भाग देते हैं। क्या करते हैं, सात से भाग देते हैं, सात से भाग देते हैं। तो देखिए इकतीस को सात से भाग देंगे तो कितना शेषफल बचेगा, तीन। अट्ठाईस को सात से, सात चौक अट्ठाईस, जीरो, फिर इसमें तीन, इसमें दो, इसमें तीन, इसमें दो, सात चौक अट्ठाईस होता है तीन, और सात दूनी चौदह और एक पंद्रह। अब देखिए इतना लंबा सा आ गया। अब इसको सबको जोड़ के हम लोग सात से भाग देंगे तो विषम दिनों की संख्या निकल जाएगी। तो देखिए तीन, तीन छः, तीन त्रिक नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, टोटल कितने दिन निकले, सत्रह दिन। अब इस सत्रह को हम लोग सात से भाग दे देंगे, सत्रह को हम लोग प्लस जोड़ के कितना आया सत्रह, सत्रह को सात से भाग देंगे तो ये कितने बार चला जाएगा, सात दूनी चौदह बार, और बचेगा कितना, तीन, तीन विषम दिन होगा, मीन्स तीन विषम दिन, शेष फल बचा तीन, चौदह तीन सत्रह होता है, मीन्स तीन विषम दिन होंगे। अब देखिए सबको जोड़ दें हम लोग, कुल विषम दिनों की संख्या निकाल लें, कुल विषम दिन, कुल विषम दिन तो हमने देखा ही था पूर्ण वर्ष उन्नीस सौ छियालीस तक दो विषम दिन था, और यहाँ से कितना दिन, तीन विषम दिन, तो टोटल कितने, पाँच विषम दिन, तो पाँच विषम दिन निकला। अब देखिए पूर्ण वर्ष से दो और जनवरी फरवरी करते हुए अगस्त तक गए तो उसमें विषम दिनों की संख्या तीन, टोटल विषम दिनों की संख्या पाँच, और ये डे कोड कितना था, शनिवार का था, सोम मंगल बुध गुरु शुक्र, सॉरी शुक्रवार का था, शुक्रवार पाँच जो है वो डे कोड किसका था, शुक्रवार का था। हमने देखा ही था, एक सोमवार का, दो मंगलवार का, तीन बुधवार का, चार गुरुवार का और पाँच शुक्रवार का। तो इस तरह से पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन रहा होगा, उस दिन शुक्रवार था। तो इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग ऐसे ही इजीली सॉल्व कर सकते हैं वन बाई वन। तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने स्टडी सर्कल में शेयर कीजिए। और पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इसी तरह के अपडेट्स आपको हमेशा मिलते रहें। Thank you.